तो आप लोग अच्छी तरीका से देख लीजिए और आप कमेंट में बताईएगा कि इस जगा कैसा है फ्राइट सिल बनाने के लिए मैं आसा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और जैसा कि आप लोग जानते ही होंगे कि बहुत दिनों से मेरे चैनल पर लोंग वीडियो नहीं आ रहा था बढ़ कोई बात नहीं अब रेगुलर लॉंग वीडियो आएंगे और मैं आपको बताना चाहूंगा कि मेरा एक फिर से फाइट वीडियो आने वाला है असकूफ वीडियो तो वही लोकेशन को दिखाने के लिए आज जा रहा हूं तो आप सुरू से वीडियो में बने रहे तब ही आपको वीडियो देखने में मज़ा आएगा तो चलिए जादा देर ना करते हूं यहां से निकलते हैं फटाफट आज बस वहां पे बस पहुंचने ही वाले हैं उस जगह का लोकेशन आपको अच्छी तरह से दिखाएंगे जहां पे मेरा फाइट सीन सुट होने वा अगेरा इधर टरक भी है इधर पूरा फिल्ड जो कि यहां पर बहुत मस्त भीू देने वाला है उस वीडियो में जो कि फाइट करने में यहां पर आसानी भी होगा और अच्छ अच्छ सीन इस जगह पर आएंगे भी यहां पर ट्रक हो गया उधर घर भी है बना हुआ तो आप लोग अच्छी तरीका से देख लीजिए और आप कमेंट में बताईएगा कैसा है फाइट सिन बनाने के लिए दिखाते हैं आपको बैट कैमरा से देखिए छोटा मोटा बिल्डिंग बना हुआ है इधर बालू है अच्छा है न कि यहां पर फाइट सिन गजब बनेगा दो, भाई साव, इधर एक बार जिस वगे देखो अरा रख में देखो बालू यहां बालू है इस पर अगर तो चोटवन ही लएगा जिससे कहीं बननाने में आसानी होगा किसी का नुक्सान नहीं होगा किसी को छोटने नहीं लेगा और अगर दोड़ने का सिन रहेगा इधर से दोड़ सकता आसानी से जो कि देखने भी अच्छा लेगा देखने में कुछ लेगा यूनिक जैसे की गाउं में बनाते में ठख गए थे और इधर देखिये ट्रक बगिरा लग सकते हैं इस वाले गिट्टी पर इधर पूरा इलाका में और दो तीन ठोक किरान भी लगा हुआ है जहां पर कि अगर वीडियो बनाएंगे तो कुछ यूनिक लगेगा तो भाई साब दो से तीन दिनों में वीडियो बनकर रेडी हो जाएगा जो आप लोग किसामने पेस कर अब की कमें जरा है हर चीज खास है अज यह देखवा रड पता है एक रड कम से कम एक लाग का हुगा इतना बज़न है इसका हाँ तो गायज आप लोग कमेंट में जरूर बताना कि जितना ही मैंने लोकीसें दिखाया कैसा था आज के वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए धमाके के साथ जाहिंद बंदे मात्राम